भारत और चीन के बीच पिछले 5 महीने से सरहद पर जारी तनाव थोड़ा कम होता दिख रहा है। भारत और चीन के बीच कमांडर लेवल की छठे दौर की मीटिंग में महत्वपूर्ण सहमति बनी। दोनों ही देशों के सैन्य अधिकारियों ने इस बात पर सहमति जताई है कि भारत और चीन अग्रिम चौकियों पर अब और ज्यादा सैनिक नहीं भेजेंगे। इसके अलावा दोनों पक्ष आपसी समस्याओं को उचित ढंग से सुलझाने, सीमावर्ती क्षेत्रों में संयुक्त रूप से शांति सुनिश्चित करने के लिए व्यवहारिक कदम उठाएंगे। ऐसे में माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में बॉर्डर पर बढ़े तनाव में कमी आएगी। 21 सितंबर को दोनों देशों के बीच सैन्य वार्ता तकरीबन 14 घंटे तक चली थी, जिस पर एक साझा बयान जारी किया गया। इस बयान में कहा गया कि दोनों देश अब पूर्वी लद्दाख में सैनिक भेजना बंद कर देंगे। हालांकि बैठक में अप्रैल से पहले की स्थिति कायम करने पर कोई सहमति नहीं बनी, जो भारत की सबसे अहम मांग रही है। दोनों देशों के साझा बयान में कहा गया कि दोनों देशों के नेताओं के बीच बनी सहमति को ईमानदारी से लागू करने, जमीन पर संवाद मजबूत करने, गलतफहमी और गलत मूल्यांकन से बचने, अग्रिम मोर्चे पर सैनिक भेजना बंद करने, जमीनी स्थिति एक तरफा बदलने से बचने और स्थिति को जटिल करने वाली कार्रवाइयां करने से बचने पर सहमति बनी। साथ ही कहा गया कि दोनों देशों के कॉर्प्स कमांडर्स के बीच जल्द ही 7वें दौर की बातचीत होगी और गतिरोध को सुलझाने के लिए व्यवहारिक कदम उठाने और संयुक्त रूप से सीमा पर शांति सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाए जाएंगे। रूस में बनी सहमति कर रही है काम। 10 सितंबर को रूस के मॉस्को में हुई दोनों देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक के बाद पहली सैन्य बातचीत थी। बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व 14 कॉर्प्स के commander lieutenant general Harinder Singh, वहीं चीन का नेतृत्व मेजर जनरल लियू लिन ने किया। लेफ्टिनेंट जनरल हरिंदर की जगह लेने जा रहे लेफ्टिनेंट जनरल PGK Menon भी इस बैठक में शामिल हुए। इसके अलावा पहली बार विदेश मंत्रालय का एक प्रतिनिधि भी इस बैठक में शामिल हुआ। जानकारी के मुताबिक बैठक में दोनों देशों के सैन्य कमांडर्स ने उन 5 सूत्रीय समझौते पर चर्चा की जिस पर दोनों देशों के विदेश मंत्रियों के बीच सहमति बनी थी। बैठक का एजेंडा इस समझौते को लागू करने की एक निश्चित समय रेखा बनाना था। भारत ने अपनाया बेहद कड़ा रुख। भारत ने चीन से कहा कि वो पूर्वी लद्दाख में उन पोजीशन पर वापस जाए जो अप्रैल मई 2020 के पहले थी। इसके लिए डेडलाइन तय हो। हालांकि इस पर सहमति नहीं बन पाई। भारत ने साफ कहा कि चीन को सभी विवादित पॉइंट से फौरन पीछे हटना चाहिए। इसके अलावा पीछे हटने की शुरुआत चीन करे, क्योंकि विवाद की वजह चीनी सेना है। बैठक में कहा गया कि अगर चीन पूरी तरह से वापस जाने और पहली जैसी स्थिति बहाल नहीं करेगा तो भारतीय सेना सर्दियों में भी सीमा पर डटी रहेगी। चीन बोला, पैंगोंग का दक्षिणी इलाका खाली करो।
मीटिंग में चीन ने कहा कि भारत को पैंगोंग झील के दक्षिणी इलाके की उन पोजीशंस को खाली करना चाहिए जिन पर 29 अगस्त के बाद कब्जा किया है। कॉर्प्स कमांडर्स की बैठक के पहले भारत ने मीटिंग का एजेंडा और मुद्दे पहले तय कर लिए थे। इन पर पिछले हफ्ते एक हाई लेवल की मीटिंग में चर्चा हुई थी। इसमें राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, सीडीएस जनरल बिपिन रावत और army chief general Manoj Mukund Naravane शामिल हुए थे। फिलहाल कहां बना हुआ है तनाव? भारत और चीन के बीच अप्रैल से ही LAC पर तनाव बना हुआ है और अभी 4 जगहों पर दोनों देशों के सैनिक आमने सामने हैं। इनमें देपसांग, गोगरा, पैंगोंग झील का फिंगर्स एरिया और चुशूल सब सेक्टर शामिल हैं। 3 जगहों पर तो चीनी सैनिक भारत की जमीन पर बैठे हुए हैं। फिंगर्स एरिया और चुशूल में स्थिति सबसे अधिक नाजुक है और यहाँ कहीं कहीं दोनों देशों के सैनिकों के बीच मात्र 300 से 500 मीटर का फासला है।